हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं इस वीडियो में UPPCL T G two का पेपर एनालिसिस कराने वाला हूं, जिसमें आपका दस दिसंबर की फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट के एनालिसिस के आधार पर इलेक्ट्रीशियन थ्योरी से पच्चीस क्वेश्चन है जो आपकी परीक्षा के लिए इम्पोर्टेंट हैं। जिन भी स्टूडेंट का आगे एग्जाम होना बाकी है उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए स्टार्ट करते हैं। आप सभी पहले क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। पहला क्वेश्चन क्या है, ई एल सी बी का पूर्ण रूप क्या है? ये आपकी परीक्षा में क्वेश्चन पूछा गया है। तो ई एल सी बी का पूर्ण रूप क्या है? अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर, जो को जो कि आपको किस ऑप्शन में दिख रहा है? बी ऑप्शन में। अर्थ लीकेज सर्किट ब्रेकर इसका पूर्ण रूप होता है। तो बी ऑप्शन राइट आंसर है इस क्वेश्चन का। दूसरा क्वेश्चन है, एक डी सी जनरेटर में अड़तालीस चालक और चार ध्रुव हैं, तो ध्रुव अंतराल पोल पिच की गणना करें। तो पोल पिच निकालते हैं तो किस तरह इसका फॉर्मूला होता है, तो चलिए देख लेते हैं। Pole pitch is equal to होता है जेड अपॉन पी। तो यहाँ पे चालकों की जेड क्या है, चालकों की संख्या, तो जेड अड़तालीस दे रखा है और पी की संख्या है चार, चार से डिवाइड करेंगे तो बारह आ जाएगा। तो इसका राइट आंसर होगा बारह पोल पिच आएगी। करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन। अगले क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। तीसरा क्वेश्चन है, उच्च फ्रिक्वेंसी उच्च आवृत्ति पर पावर मापन हेतु निम्न में से किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? बताओ किस यंत्र का उपयोग करते हैं, करेक्ट आंसर बताएं सभी। तो हाई फ्रिक्वेंसी पर पावर मेजर करना है तो किस यंत्र का यूज करेंगे, तो इस राइट आंसर लगाएंगे इसका विद्युत चुम्बकीय वाट मीटर का। करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन। सभी ध्यान रखेंगे इसे। हाई इंसुलेशन रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए मेगर का यूज करते हैं, तो उसे भी ध्यान रखेंगे आप सभी। चौथा क्वेश्चन है, निम्न में से किस पदार्थ की अपेक्षित चुंबकशीलता का मान सबसे अधिक है? बताओ किस मटेरियल की चुंबकशीलता सबसे अधिक है, तो इसका राइट आंसर लगाएंगे आयरन का, लोहा का चुंबकशीलता अपेक्षित चुंबकशीलता सबसे अधिक है। करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन। पांचवें क्वेश्चन का आंसर बताएं, पचास हर्ट्ज की आवृत्ति पर दो ध्रुवों वाले एक अल्टरनेटर की गति की गणना करें। तो इसमें आपको फ्रिक्वेंसी दे रखी है फिफ्टी हर्ट्ज और उसके बाद आपको पोल्स की संख्या दे रखी है दो, पी इक्वल टू दे रखा है दो। आपके पास फॉर्मूला होता है speed N S equal to होता है one twenty F upon P. अब इसमें डिवाइड मतलब इसे फॉर्मूला में पुट करो वैल्यू को, तो एक सौ बीस इंटू पचास बटे दो, तो आप दो से डिवाइड करेंगे इसे तो तीन हज़ार इसकी स्पीड आ जाएगी। तो तीन हज़ार R P M right answer है इस क्वेश्चन का। तो राइट आंसर बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। छठवां क्वेश्चन है, डी सी मशीन के अप्रत्यक्ष परीक्षण के लिए स्विनबर्न टेस्ट पर डैश नहीं किया जा सकता। बताओ किस मोटर पर स्विनबर्न टेस्ट नहीं किया जा सकता, जल्दी से आंसर बताएं। तो स्विनबर्न टेस्ट की एक कंडीशन होती है, ये किया जाता है नो लोड टेस्ट है एक, मतलब नो लोड पर किया जाता है। तो नो लोड पर कौन सी मोटर ऑपरेट नहीं होती है? हमें पता है सीरीज मोटर। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन, ये ए ऑप्शन इसका राइट आंसर है। मतलब स्विनबर्न टेस्ट सीरीज मोटर पर नहीं किया जा सकता, क्योंकि सीरीज मोटर की स्पीड इनफाइनाइट पहुंच जाती है अगर नो लोड पर उसे ऑपरेट करते हैं तो तो इसलिए हम सीरीज मोटर पर इस टेस्ट को नहीं कर सकते। करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन। आशा करता हूँ समझ में आया होगा आपको। सातवें क्वेश्चन का आंसर बताएं, निम्न में से किसे एन प्रकार का किया जा सकता है कि अर्धचालक तैयार करने के लिए दाता अपद्रव्य डोनर इम्प्योरिटी के रूप में प्रयोग किया। मतलब यहाँ पे थोड़ा इतना पार्ट अलग से लिखा जा सक लिख गया है, तो आप इसे समझने की कोशिश करेंगे, मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि एन टाइप का मटेरियल हमें बनाना है, उसमें किस टाइप की डोनर इम्प्योरिटी ऐड करनी होगी, तो आपको बताना है इनमें से। तो कौन सी एन मतलब डोनर इम्प्योरिटी है, तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का एंटीमनी। एंटीमनी एक डोनर इम्प्योरिटी है जो कि एन टाइप का मटेरियल फॉर्म करती है, तो ये ऑप्शन इसका राइट आंसर है। जबकि पी टाइप का मटेरियल इन तीनों से बनता है, तो ये कौन सी इम्प्योरिटी है, ये एसेप्टर, ठीक है। तो मतलब बी बोरॉन, इंडियम, ट्राई मतलब एल्युमिनियम, ये ट्राइवेलेंट इम्प्योरिटी ऐड करते हैं, और जबकि पेंटावेलेंट उसमें ऐड करते हैं जो एन टाइप का मटेरियल बनाते हैं, तो उसे भी ध्यान रखेंगे, एंटीमनी इसमें ऐड करेंगे। ये ऑप्शन इसका राइट आंसर है। आठवें क्वेश्चन का आंसर बताएं, निम्न में से किस मशीन में आर्मेचर कुंडलन स्टेपर पर और क्षेत्र कुंडलन घूर्णक पर आरोपित होती है? बताओ वो कौन सी मशीन है जिसमें हम आर्मेचर को स्टेटर पर कन, मतलब करते हैं और फील्ड वाइंडिंग पर रोटर को। तो जल्दी से आंसर बताएं वो कौन सी मशीन है। तो इसका राइट आंसर लगाएंगे अल्टरनेटर, प्रत्यावर्तित। करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएं, नौवां क्वेश्चन है, निम्न में से किसे अचर अभिवाह मोटर, कांस्टेंट फ्लक्स मोटर कहा जाता है? बताओ कौन सी मोटर को कहते हैं। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का डी सी शंट मोटर को। तो राइट आंसर है बी ऑप्शन। अगले क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, दसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन एक अर्धचालक नहीं है, मतलब सेमी सेमीकंडक्टर नहीं है, कौन सा नहीं है? तो इसका राइट आंसर लगाएंगे निक्रोम। निक्रोम इसका करेक्ट आंसर है। जबकि जर्मेनियम, सिलिकॉन, कार्बन ये तीनों सेमीकंडक्टर मटेरियल हैं। ग्यारहवें क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, पचास किलोमीटर की भूमिगत तार की सर्ज इम्पीडेंस प्रोत्कर्ष प्रतिबाधा पचास ओम है, तो पच्चीस किलोमीटर सर्ज इम्पीडेंस क्या होगी? तो पच्चीस किलोमीटर के लिए पूछी है, तो आपको पता होना चाहिए सर्ज इम्पीडेंस लंबाई के ऊपर निर्भर नहीं करती है, तो राइट आंसर इसका पचास ओम ही होना चाहिए। तो जो पचास ओम पहले था पचास ओम ही होगा, चाहे लंबाई को घटाएं या बढ़ाएं उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन।
बारहवें क्वेश्चन का आंसर बताएंगे। यदि एक आठ सौ के वी ए चार सौ हर्ट्ज ट्रांसफार्मर पचास हर्ट्ज पर संचालित होता है तो इसका के वी ए रेटिंग क्या होगा। देखो आपको आपकी परीक्षा में न्यूमेरिकल बहुत ही सिंपल सिंपल पूछे जा रहे हैं, लेकिन अगर आपको ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग न्यूमेरिकल दिखता है तो उसे बाद में करने की कोशिश करें, क्योंकि ऐसा हो रहा है कि मतलब उसकी वजह से आप मतलब सिंपल क्वेश्चन को भी नहीं कर पा रहे हैं क्योंकि टाइम निकल जाता है। इसलिए आपको सबसे पहले सिंपल सिंपल क्वेश्चन को करना है। जिस प्रकार आप देख पा रहे हैं इसमें न्यूमेरिकल इजी पूछा गया है, लेकिन आप में से बहुत से स्टूडेंट इस क्वेश्चन को छोड़ के आए हैं, तो ऐसे क्वेश्चन को छोड़ के नहीं आना है। आप इसे कैसे सॉल्व करेंगे तो आप सभी को पता होना चाहिए। पहले आठ सौ के वी उसकी रेटिंग है ट्रांसफार्मर की और चार सौ हर्ट्ज पर ऑपरेट हो रहा था। अब उसकी फ्रिक्वेंसी को घटा दिया है, पचास हर्ट्ज कर दिया है। अब इसकी रेटिंग पर क्या इफेक्ट पड़ेगा ये बताना है। तो उसकी रेटिंग देखो कैसे कि के वी ए रेटिंग होती है, के वी ए रेटिंग जो कि डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है फ्रिक्वेंसी के, और जब फ्रिक्वेंसी को हम घटा रहे हैं या बढ़ा रहे हैं तो उस पर इफेक्ट तो पड़ेगा ही। तो यहाँ पे पहले थी आठ सौ, अब यहाँ पे पहले थी फ्रिक्वेंसी चार सौ, अब यहाँ पे फ्रिक्वेंसी हो गई पचास। तो यहाँ पे रेटिंग अब निकालनी है, तो आप पचास से डिवाइड कर देंगे आठ, आठ से डिवाइड करेंगे आठ सौ को तो सौ आ जाएगा, तो रेटिंग आ जाएगी आपकी सौ, सौ के भी इसका राइट आंसर होगा, जो कि पहले ऑप्शन में दे रखा है। तो इसे ईजिली सॉल्व कर सकते थे आप। थर्टीन क्वेश्चन का आंसर बताएं, निम्न में से किस प्राचल पैरामीटर को टोंग टेस्टर द्वारा नहीं मापा जा सकता है? बताओ इनमें से कौन सा पैरामीटर है जिसे हम टोंग टेस्टर से मेजर नहीं कर सकते हैं। तो देखो हम पावर को मेजर नहीं कर सकते हैं, तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन, जबकि हम फ्रिक्वेंसी, वोल्टेज, करंट इन तीनों को मेजर कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, फोर्टीन क्वेश्चन है, नाभिकीय रिएक्टर में सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाला ईंधन कौन सा है? बताओ नाभिकीय रिएक्टर में सबसे ज़्यादा ईंधन कौन सा यूज किया जाता है? तो सभी को पता है यूरेनियम, यूरेनियम का यूज किया जाता है। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, फिफ्टीन क्वेश्चन है, तुल्यकालिक मशीन मतलब सिंक्रोनस मशीन कुंडलन चालक बाइंडिंग कंडक्टर डैश से बने होते हैं। तो बताओ किससे बने होते हैं? तो हम बाइंडिंग कंडक्टर को बनाते हैं हम तांबे का, कॉपर का बनाते हैं। तो राइट आंसर है ए ऑप्शन। सिंपल सा क्वेश्चन है। सोलह में क्वेश्चन का आंसर बताएं सभी, क्या होगा इसका क्वेश्चन का सभी आंसर दें। निम्न में से किस पदार्थ में पॉइंट सेवन इलेक्ट्रॉन वोल्ट का वर्जित ऊर्जा अंतराल एनर्जी गैप एनर्जी गैप पूछा है होता है, तो बताओ कितना होता है। तो यहाँ पे ये जो पॉइंट सेवन इलेक्ट्रॉन वोल्ट दे रखा है ये किसका है? ये है जर्मेनियम का। अगर यहीं पे आपसे सिलिकॉन का पूछा जाता तो सिलिकॉन का होता one point sorry one point वन टू ये होता इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ये सिलिकॉन का होता और ये जर्मेनियम का है। तो राइट आंसर है ये ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, सत्रहवां क्वेश्चन है, अक्षिप्त प्रतिरोध मतलब डायरेक्ट रेजिस्टेंस डैश से संबंधित है। तो डायरेक्ट रेजिस्टेंस का संबंध किससे है? यह है आपका फोटो डायोड से, फोटो डायोड से संबंधित है। तो करेक्ट आंसर है इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन। अठारहवें क्वेश्चन का आंसर बताएं सभी, चुंबकीय सर्किट में परमिएंस चुंबक व्याप व्याप्तता विद्युत सर्किट में के अनुरूप होती है। बताओ चुंबकीय सर्किट में परमिएंस विद्युत सर्किट में किसके अनुरूप होती है? तो ये होती है आपकी चालकता के अनुरूप। करेक्ट आंसर आयोग ने बी ऑप्शन बताया है, ठीक है, तो बी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, उन्नीसवां क्वेश्चन है, which of the following is most widely use type of conductor for transmission line. तो आपको बताना है widely use, most widely use किस कंडक्टर को हम ट्रांसमिशन लाइन में यूज करते हैं। तो सबसे ज़्यादा करते हैं ए सी एस आर कंडक्टर को, एल्युमिनियम कंडक्टर, स्टील रेनफोर्स। तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन का आंसर बताएं सभी, बीसवां क्वेश्चन है, बीसवें क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, लीकेज करंट से बचने के लिए निम्न में से किस उपकरण का प्रयोग किया जाता है? तो क्षरण धारा से बचने के लिए किस उपकरण का प्रयोग करते हैं? तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का अवशिष्ट धारा सर्किट ब्रेकर, मतलब रेजिडुअल करंट सर्किट ब्रेकर का यूज करते हैं, जिसे हम आर सी सी बी के नाम से भी जानते हैं। तो ध्यान रखेंगे बी ऑप्शन इसका करेक्ट आंसर है। इक्कीसवें क्वेश्चन का आंसर बताएं, निम्न विकल्पों में से कौन भूमिगत तारों का एक वैध लाभ नहीं है? तो मतलब उसने पूछा है अंडरग्राउंड केबल होती है उसका कौन सा एक वैध लाभ नहीं है। तो हम सभी जानते हैं लो कॉस्ट नहीं होती उसकी, क्योंकि लागत तो उसकी अधिक होती है, क्योंकि उसे अंडरग्राउंड डाला जाता है तो उसमें काफ़ी लागत आती है इंसुलेशन की और इस तरह से। तो ये ऑप्शन इसका राइट आंसर है, ध्यान रखेंगे इसे। जबकि यहाँ पे और तीनों लाभ इसके हैं अंडरग्राउंड केबल के, जैसे कि शहर का बेहतर दिखाई देना, जब लाइन ऊपर नहीं दिखाई देगी और उससे कोई खतरा नहीं है किसी को, तो ये तो बात अच्छी है। सुविधाओं के साथ साथ कम हस्तक्षेप, ये भी बात सही है। जनता के लिए अधिक सुरक्षा, प्रोटेक्शन भी अधिक होती है, क्योंकि ऊपर रहेगी लाइन तो पशु पक्षी हर किसी के लिए खतरा बना रहता है। आंधी तूफान आने पर फॉल्ट जल्दी हो जाते हैं ओवरहेड लाइन में, जबकि अंडरग्राउंड केबल में ऐसा नहीं होता है। तो उसमें प्रोटेक्शन भी अच्छी होती है, सुविधा के साथ साथ कम हस्तक्षेप होता है। शहर का बेहतर दिखाई देना, जब लाइन ऊपर नहीं दिखाई देती है, कोई तार ऊपर जाते हुए नहीं दिखाई दिखाई देता है, क्योंकि अंडरग्राउंड सप्लाई होती है, तो इसलिए उसमें शहर की बेहतर दिखाई देना, ये भी बात सही है। तो निम्न लागत निम्न लागत नहीं होती है, उसमें लागत अधिक होती है, ठीक है। तो इसी का राइट आंसर है ये ऑप्शन।
बाईसवें क्वेश्चन का आंसर बताएं, निम्न में से किस पदार्थ का प्रयोग अर्थ इलेक्ट्रोड के रूप में नहीं किया जाता है? मतलब किस मटेरियल का यूज नहीं किया जाता है? तो राइट आंसर है इसका एल्युमिनियम का, तो सी ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अगले क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, तेईसवां क्वेश्चन है, डी सी सीरीज मोटर का प्रयोग किसको चालन हेतु नहीं किया जाना चाहिए? तो बताओ किसको चालन हेतु नहीं किया जाना चाहिए? राइट आंसर है इस क्वेश्चन का अपकेंद्रीय पंप, सेंट्रीफ्यूगल पंप के लिए नहीं किया जाता है। तो राइट आंसर है इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन। जबकि हम डी सी सीरीज का मोटर का यूज करते हैं लोकोमोटिव में, विद्युत लोकोमोटिव में, ट्रॉली में, क्रेन में, होस्ट में भी करते हैं, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। अगले क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, चौबीसवां क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर बताएं। स्टार डेल्टा प्रवर्तक, स्टार डेल्टा स्टार्टर का प्रयोग सामान्यतः निर्धार निर्धार मोटरों में किया जाता है। बताओ कितने एच पी की मोटरों में किया जाता है स्टार डेल्टा स्टार्टर का यूज? तो हम बीस एच पी तक की मोटरों में करते हैं। करेक्ट आंसर है डी ऑप्शन, ध्यान रखेंगे, या इससे अधिक हो तब भी हम कर सकते हैं। अगले क्वेश्चन का आंसर बताएंगे, पच्चीसवां क्वेश्चन है, जल्दी से आंसर करें इस क्वेश्चन का। निम्न में से किस प्राचल, किस पैरामीटर का मान अर्ध तरंग दिष्टकारी मतलब हाफ वेव रेक्टिफायर या ब्रिज रेक्टिफायर के समान है? बताओ किस पैरामीटर का मान मतलब हाफ वेव रेक्टिफायर और ब्रिज रेक्टिफायर के समान है? तो जल्दी आंसर बताएंगे। तो आप सभी जानते हैं शिखर प्रतीप वोल्टता, जिसे पीक इनवर्स वोल्टेज कहते हैं, इसका बी एम आपका हाफ वेव रेक्टिफायर में भी होता है और बी एम आपका ब्रिज रेक्टिफायर में भी होता है, तो इनका बराबर होता है मान, ठीक है। और जबकि फुल वेव रेक्टिफायर में इसका टू बी एम होता है। तो यही आपसे पूछा था, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये हाफ वेव रेक्टिफायर और ब्रिज रेक्टिफायर में दोनों में समान होता है पीक इनवर्स वोल्टेज का मान, तो ये ऑप्शन इसका राइट आंसर है। अच्छा, हाफ वेव रेक्टिफायर में कितने डायोड लगते हैं? एक डायोड, और ब्रिज रेक्टिफायर में चार डायोड, और फुल वेव रेक्टिफायर में दो दो डायोड, तो उन्हें भी ध्यान रखेंगे। तो आप सभी ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। आपने हमारी सभी वीडियो नहीं देखी तो इसका लिंक आपको मैंने इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से देख सकते हैं सभी वीडियो को। तो चलिए वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। Thanks for watching my video.